कंप्यूटर, परिभाषा। कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति अंग्रेज़ी भाषा के शब्द कंप्यूट से हुई है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। कंप्यूटर को हिंदी भाषा में अभिकलिग या संगणक कहते हैं। कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक युक्ति डिवाइस है, जो दिए गए निर्देशन समूह सेट ऑफ़ इंफॉर्मेशन के आधार पर सूचना इंफॉर्मेशन को संसाधित प्रोसेस करती है। इस निर्देशन समूह को प्रोग्राम कहते हैं। इस प्रकार कंप्यूटर केवल एक गणक ही नहीं, बल्कि गणितीय तथा अगणितीय सभी प्रकार की सूचना को संसाधित करने वाला उपकरण है। कंप्यूटर की कार्य योजना। नंबर एक, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक यंत्र है। नंबर टू, कंप्यूटर केवल प्रोग्राम के द्वारा ही कार्य करता है। नंबर थ्री, कंप्यूटर निवेशित डाटा, इनपुट डेटा जैसे व्यक्ति और जगह के नाम, रकम, अक्षर, अंक आदि को ग्रहण करता है। चौथा, इसके लिए उपयोगी और संबंधित जानकारी जैसे विद्यार्थियों का परीक्षा फल, कंपनी का बैलेंस शीट, रिपोर्ट, गणित का हल, शोध कार्य का तार्किक विश्लेषण आदि कंप्यूटर प्रस्तुत करता है। पांचवा, कंप्यूटर मानव की तुलना में बहुत तेज़ी से कार्य करता है और बिना गलती किए तथा बिना थके बार बार कार्य कर सकता है। कंप्यूटर के प्रमुख तकनीकी कार्य चार प्रकार के होते हैं। एक, डेटा का संकलन तथा निवेश। दो, डेटा का संचयन। तीन, डेटा संसाधन। चार, डेटा इंफॉर्मेशन का निर्गम या पुनर्निगम। कंप्यूटर की विशेषताएँ। पहला, याद रखने की क्षमता। कंप्यूटर असंख्य बातों तथा डेटा आदि को अपने मेमोरी में संग्रहित रखता है। आवश्यकतानुसार उसे देखा या लिया जा सकता है। दूसरा, संग्रह, स्टोरेज। कंप्यूटर की प्रमुख विशेषता इसकी संग्रह शक्ति है। इसमें डेटा को संग्रह किया जाता है। संग्रह किए गए डेटा को भविष्य में भी प्रयोग कर सकते हैं। तीसरा, परिभ्रम, डिलिजेंस। मनुष्य कार्य करते वक्त थक जाता है, परंतु कंप्यूटर नहीं। चौथा, विश्वसनीयता, रिलायबिलिटी। कंप्यूटर से संबंधित सभी क्रियाएँ विश्वसनीय होती हैं। पांचवा, विशुद्धता, एक्यूरेसी। कंप्यूटर अपना प्रत्येक कार्य दोष रहित करता है, गलतियों की संभावना होती ही नहीं है। छठा, विविध गुण संपन्नता, वर्सेटैलिटी। कंप्यूटर के कई कार्य हैं, लिखना, याद करना, बोलना, सुनना, ये हमारे दैनिक जीवन के सभी कार्यों में सहयोग करता है। सातवां, गति, स्पीड। कंप्यूटर कुछ ही क्षणों में सभी कार्यों को संपादित कर देता है, चाहे वो गुणा, जोड़, घटाव, भाग आदि हो। प्रोसेसिंग गति को मेगाहर्ट्ज कोष्ठक में एक सेकंड में दस लाख से अधिक मशीनी चक्र में मापा जाता है। आठवां, डेटा प्रोसेसिंग। कंप्यूटर की डेटा प्रोसेसिंग क्षमता के अंतर्गत न्यूमेरिक और नॉन न्यूमेरिक दोनों शामिल किए जाते हैं। नवा, वैज्ञानिक अनुसंधान, साइंटिफिक रिसर्च। कंप्यूटर विज्ञान के लिए वरदान है। इससे मौसम का सफल अनुमान, ग्रहों का अध्ययन, स्कैन, भूकंप, ज्वालामुखी का पूर्वानुमान लगाया जाता है। दसवां, मानवीय क्षेत्र में योगदान। ये मानव के हर क्रियाकलाप में योगदान देता है, जैसे बैंक के कार्य, रेलवे, पुलिस व्यवस्था, चिकित्सा क्षेत्र, ऑफ़िस, कला एवं संस्कृति, खेल, मनोरंजन आदि।
कंप्यूटर प्रणाली, इसे प्रमुख रूप से दो भागों में बांटा जा सकता है। ए हार्डवेयर, कंप्यूटर के बाहर तथा अंदर के इलेक्ट्रॉनिक भाग ही कंप्यूटर के हार्डवेयर होते हैं। इनपुट, आउटपुट, प्रोसेसिंग, कंट्रोल तथा स्टोरेज करने वाले उपकरण भी हार्डवेयर कहलाते हैं। कंप्यूटर हार्डवेयर के भाग, पहला सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, दूसरा इनपुट यूनिट, तीसरा आउटपुट यूनिट, चौथा memory unit. Central processing unit CPU को कंप्यूटर का दिमाग भी कहते हैं। ये कंप्यूटर के सभी कार्यों पर नियंत्रण करता है। हम जो भी डेटा इनपुट में डालते हैं वो सीपीयू में चला जाता है। सीपीयू उस पर अपनी गतिविधियाँ करके आउटपुट मॉनिटर को भेज देता है। इनपुट यूनिट इनपुट यूनिट के अंतर्गत हम कंप्यूटर को काम करने के लिए आदेश देते हैं। इनपुट करने के साधन कीबोर्ड, माउस और स्कैनर है। आउटपुट यूनिट आउटपुट यूनिट में प्रिंटर और मॉनिटर दो उपकरण माने जाते हैं। हम जो भी काम कंप्यूटर पर करते हैं उसे मॉनिटर पर देख सकते हैं और प्रिंटर पर छाप सकते हैं। मेमोरी यूनिट कंप्यूटर में इनपुट किए गए डेटा को जिस स्थान पर सुरक्षित किया जाता है उसे मेमोरी यूनिट कहा जाता है। बी सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर उन प्रोग्रामों को कहते हैं जिन्हें हम अपने कंप्यूटर में लोड करते हैं। सॉफ्टवेयर के बिना कंप्यूटर पर कोई भी काम करना संभव नहीं है, क्योंकि सॉफ्टवेयर मानव और कंप्यूटर के बीच संबंध स्थापित करता है। हम कंप्यूटर को जो भी निर्देश देते हैं वो सॉफ्टवेयर के रूप में होता है। सॉफ्टवेयर चार प्रकार के होते हैं जो इस प्रकार से हैं। पहला सिस्टम सॉफ्टवेयर, दूसरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, तीसरा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, चौथा सामान्य सॉफ्टवेयर। पृष्ठ पाँच सामान्य सॉफ्टवेयर के उदाहरण हैं, पहला एमएस वर्ड, दूसरा एमएस एक्सेल, तीसरा कोरल ड्रॉ, चौथा पेज मेकर। प्रोसेसिंग या प्रक्रिया। संग्रहित डेटा की गणना, तुलना, विश्लेषण व वर्गीकरण करके उसे एक व्यवस्थित रूप प्रदान करने की क्रिया प्रोसेसिंग कहलाती है। इसके अंतर्गत डेटा की जाँच की जाती है और संग्रहित व व्यवस्थित करने के पश्चात इसे संबंधित व्यक्तियों के पास पहुंचाते हैं। प्रोसेसिंग के चरण। पहला, गणना, कैलकुलेशन। इस चरण में संग्रहित डेटा की गणना की जाती है, अर्थात जोड़, घटाव, गुणा एवं भाग किया जाता है। दूसरा, तुलना, कंपैरिजन। इस चरण में डेटा की तुलना की जाती है, अर्थात बड़ा या छोटा, धनात्मक या ऋणात्मक, बराबर या शून्य आदि। तीसरा, निर्णय, डिसीजन। दी गई शर्त के आधार पर विभिन्न स्थितियों में निर्णय करना। चौथा, तर्क, लॉजिक। चरणों का क्रम जिसकी सहायता से परिणाम प्राप्त होते हैं। पांचवा, प्रस्तुतिकरण, रिपोर्टिंग। इस चरण में संक्षिप्तीकरण की प्रक्रिया द्वारा प्राप्त डेटा को प्रबंध द्वारा चाहे गए स्वरूप में प्रस्तुत किया जाता है। छठा, क्रमबद्धता, सॉर्टिंग। इसमें डेटा को बढ़ते क्रम या घटते क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। कंप्यूटर की कार्यप्रणाली। कंप्यूटर की कार्यप्रणाली के चार मुख्य अवयव होते हैं। इन्हें कंप्यूटर का रचना शिल्प भी कहते हैं। इनके नाम हैं निवेश, इनपुट, केंद्रीय संसाधन एकक सीपीयू, बाह्य स्मृति एक्सटर्नल मेमोरी निर्गम आउटपुट निवेश एवं निर्गम एककों के द्वारा कंप्यूटर और मानव के बीच संपर्क स्थापित होता है। चूँकि एकक कंप्यूटर को चारों तरफ़ से घेरे हुए होती है, इसलिए इन्हें परिधीय युक्तियाँ भी कहा जाता है। कंप्यूटर की क्रियाविधि का आधार उसके केंद्रीय संसाधन एकक सीपीयू होती है, जो मूलतः निम्न तीन प्रकार से कार्य करती है। पहला, अंकगणितीय परिकलन जैसे जोड़, घटाव, गुणा एवं भाग। दूसरा, दो राशियों के मानों की तुलना करना। तीसरा, कृत्रिम स्मृति में डेटा का अस्थायी संकलन एवं किसी भी क्षण पर ज़रूरत पड़ने पर तुरंत इसकी खोज, संचय एवं पुनः प्राप्ति। कंप्यूटर की संरचना। कंप्यूटर दो भागों में बटा है, सीपीयू, पेरिफेरल। सीपीयू के तीन भाग, सीयू, एएलयू और मेमोरी। पेरिफेरल के तीन भाग, इनपुट, आउटपुट, संग्रह। यहाँ इसे एक चित्र के ज़रिए भी समझाया गया है। अधिक जानकारी के लिए अपने गुरुजनों से संपर्क कीजिए। कंप्यूटरों के विभिन्न भाग। पहला RAM, random access memory R A M. इसे रैम के नाम से जाना जाता है। ये मेमोरी कंप्यूटर का प्रयोग करते समय सबसे अधिक काम में लाई जाती है। जब कंप्यूटर को बंद किया जाता है तो इस मेमोरी में संग्रहित सूचनाएँ स्वयं नष्ट हो जाती हैं, अतः इस मेमोरी को अस्थायी मेमोरी कहते हैं। दूसरा ROM, read only memory R O M. इसे रोम के नाम से जाना जाता है। इस मेमोरी में सूचनाएँ स्थायी रूप से संग्रहित होती हैं। कंप्यूटर निर्माण के समय में ही इसमें सूचनाएँ संग्रहित कर दी जाती हैं, जिन्हें उपयोगकर्ता केवल पढ़ सकता है, बदल नहीं सकता है। तीसरा प्रोम पी आर ओ एम। आधुनिक समय में ऐसे रोम चिप उपलब्ध हैं जिन पर उपयोगकर्ता आवश्यक विशेष प्रोग्राम अंकित कर सकता है। इसका पूरा नाम है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। एक बार प्रोग्राम अंकित करने पर वो स्थायी हो जाता है तथा फिर उसे बदला नहीं जा सकता। चौथा है E PROM E P R O M. PROM में संग्रहित सूचना को परिवर्तित नहीं किया जा सकता, इसलिए उपयोगकर्ता अपनी इच्छानुसार प्रोग्राम को परिवर्तित नहीं कर सकता। इस समस्या का समाधान करने के लिए आधुनिक समय में ई प्रोम चिप उपलब्ध है, जिन पर संग्रहित सूचना को अल्ट्रावायलेट लाइट द्वारा हटाया जा सकता है। पांचवा सीडी रोम। सीडी रोम को ऑप्टिकल डिस्क भी कहा जाता है। ऑप्टिकल डिस्क के ऊपर डेटा को स्थायी रूप से अंकित किया जाता है। लेजर की सहायता से सीडी की सतह पर अति सूक्ष्म गड्ढे बनाए जाते हैं। छठा सीडी आर अथवा डब्ल्यू, सीडी रीड और राइट। सीडी आर अथवा डब्ल्यू भी ऑप्टिकल डिस्क है, परंतु इसमें संग्रहित डेटा को मिटाया या परिवर्तित किया जा सकता है। लेजर द्वारा सीडी में डेटा संग्रह सीडी के सतह पर सूक्ष्म गड्ढे के परावर्तन में परिवर्तन कर लिया जाता है तथा लिखे हुए सीडी में परिवर्तन करने के लिए फिर से लेजर का उपयोग किया जाता है। सातवां पेन ड्राइव।
ये छोटे की रिंग के आकार का होता है तथा आसानी से यूएसबी यूनिवर्सल सीरियल बस संगत प्रणालियों के बीच फाइलों के स्थानांतरण तथा संग्रहण करने के लिए उपयोग होता है। ये भिन्न भिन्न क्षमता वाले होते हैं, इसे फ्लैश ड्राइव भी कहते हैं। आठवां फ्लॉपी डिस्क। मैग्नेटिक डिस्क बहुत महँगी होती है, इसलिए ये केवल मध्यम तथा बड़े कंप्यूटरों के लिए ही उपयोगी है। फ्लॉपी डिस्क बहुत सस्ती होती है, इसलिए इसका उपयोग मिनी कंप्यूटरों में अधिक होने लगा है। ये अलग अलग आकारों में 3.5 इंचेस तथा 5.25 इंचेस में उपलब्ध होते हैं। पृष्ठ पाँच सौ अड़तीस। नवा कीबोर्ड। ये देखने में टाइपराइटर जैसा होता है। कीबोर्ड का प्रयोग कंप्यूटर में सूचनाएँ प्रेषित करने के लिए किया जाता है। दसवां माउस। सर्वप्रथम माउस का उपयोग उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में एप्पल कंपनी के मैकिनटॉश कंप्यूटर के साथ किया गया था। इसका आकार चूहे जैसा होता है, अतः इसे माउस कहा गया। ग्यारहवां, डिजिटल कैमरा। डिजिटल कैमरे के द्वारा तस्वीरें लेकर उसे डिजिटल डेटा में परिवर्तित कर दिया जाता है। बारहवां मॉनिटर। कंप्यूटर की सभी सूचनाएँ देखने के लिए जिस उपकरण का प्रयोग होता है उसे मॉनिटर कहते हैं। ये दो प्रकार का होता है। पहला मोनोक्रोम मॉनिटर, दूसरा रंगीन मॉनिटर। कंप्यूटर का वर्गीकरण। कंप्यूटर का दो प्रकार से वर्गीकरण किया गया है। कार्य पद्धति के आधार पर कंप्यूटर निम्नलिखित ढंग से वर्गीकृत किया जा सकता है। पहली अंकीय कंप्यूटर, दूसरी अनुरूप कंप्यूटर, तीसरी सुपर कंप्यूटर, चौथी प्रकाशकीय कंप्यूटर, पांचवी परमाणविक कंप्यूटर। आकार के आधार पर कंप्यूटर निम्न प्रकार के होते हैं। पहला माइक्रो कंप्यूटर दो सौ छप्पन किलोबाइट, दूसरा मिनी कंप्यूटर दो सौ छप्पन किलोबाइट से 12 मेगाबाइट, तीसरा सुपर मिनी कंप्यूटर 1 से 80 मेगाबाइट, चौथा मेन फ्रेम कंप्यूटर 10 से 128 मेगाबाइट, पांचवा सुपर कंप्यूटर 8 से 512 मेगाबाइट। कंप्यूटर की भाषाएँ। पहला मशीनी भाषा, मशीन कोड। ये वो भाषा है जो केवल एक और शून्य के समूहों से बनी होती है और जिसे कंप्यूटर सीधे समझ सकता है। ये भाषा दूसरी भाषाओं से भिन्न होती है। दूसरा असेंबली भाषा, समुच्चय भाषा, असेंबली लैंग्वेज। असेंबली भाषा मशीनी भाषा में आ रही कठिनाइयों को दूर करने के लिए आविष्कृत की गई है। इसमें मशीन कोड की जगह पर नेमोनिक कोड का प्रयोग किया जाता है, जिसे मानव मस्तिष्क आसानी से पहचान सकता है, जैसे एस यू बी मतलब सबट्रैक्ट आदि। उच्च स्तरीय भाषाएँ। पहला Fortran, F O R T R A N. Fortran विश्व की सर्वप्रथम उच्च स्तरीय कंप्यूटर प्रोग्रामन भाषा है, जिसका विकास जे डब्ल्यू बेकस द्वारा दिए गए प्रस्ताव पर आई बी एम के द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया। यह फॉर्मूला ट्रांसलेशन का संक्षिप्त रूप है। दूसरा COBOL, C O B O L. ये अंग्रेजी के शब्द कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है। यह सरकारी तथा वाणिज्यिक दफ्तरों में अधिक से अधिक प्रयोग होता है।
तीसरा basic B A S I C ये अंग्रेज़ी के शब्द beginners all purpose symbolic instruction code का संक्षिप्त रूप है। चौथा Algol A L G O L ये अंग्रेज़ी के शब्द एल्गोरिदमिक लैंग्वेज का संक्षिप्त रूप है। इसका प्रयोग बीज गणितीय गणनाओं में अधिकतर होता है। पांचवा पास्कल ये Algol A L G O L का परिवर्धित रूप है। इसका प्रयोग अधिकतर मिनी कंप्यूटर में किया जाता है। छठा Lisp L I S P Lisp processing सन 1960 में जॉन मैकार्थी ने विकसित किया। ये कृत्रिम बुद्धि के विकास की दिशा में प्रथम कदम है। सातवां प्रोलॉग प्रोग्रामिंग इन लॉजिक सन 1973 में फ्रांस में विकसित हुआ। ये भाषा कृत्रिम वृद्धि का जनक है। आठवां लोगो एल ओ जी ओ छोटी कक्षा के छात्रों में ग्राफिक रेखाकृतियों के अनुकरण के लिए उपयोगी है। नवा Forth F O R T H Charles H Murray ने सन 1960 में विकसित किया। दसवां पायलट ये एक प्रकार की लेखीय भाषा है, विद्यालयों में इसका प्रयोग किया जाता है। ग्यारहवां सी अंग्रेज़ी का अल्फ़ाबेट सी इसका आविष्कार 1972 में डेनिस रिची ने किया था। ये कंप्यूटर की सबसे लोकप्रिय भाषा है। कंप्यूटर वायरस कंप्यूटरों में एकत्रित सूचनाओं और जानकारियों को समाप्त करने के लिए एक विध्वंसनात्मक इलेक्ट्रॉनिक कोड होता है, जिसे कंप्यूटर प्रोग्राम में मिला दिया जाता है। इस कोड से कंप्यूटर में एकत्रित जानकारी नष्ट हो जाती है तथा गलत सूचनाएँ मिल जाती है। इसे कंप्यूटर प्रोग्राम में किसी टेलीफोन लाइन से दुर्भावनावश प्रेषित किया जा सकता है। इस विनाशकारी कोड को कंप्यूटर वायरस कहते हैं। लव वायरस। 4 मई 2000 को I love you नामक कंप्यूटर वायरस अचानक विश्व के लगभग 20 देशों में फैल गया। इसे लव बग भी कहते हैं। ये इलेक्ट्रॉनिक डाक या ईमेल को या तो नष्ट कर देता है या विकृत कर देता है। कंप्यूटर पीढ़ी एक तुलनात्मक अध्ययन। पीढ़ी प्रथम, वर्ष उन्नीस सौ उनचास से 1955 switching device, vacuum tube, storage device, acoustic Hill lines, magnetic drum, 1 KB memory. Switching time 0.1 से 1 मिलीसेकंड, एमटीबीएफ 30 मिनट से एक घंटे। सॉफ्टवेयर असेंबली लैंग्वेज, अनुप्रयोग वैज्ञानिक और व्यापारिक समस्याएँ। पीढ़ी द्वितीय, वर्ष 1950 से 1965 switching device transistor, storage device magnetic code, tape 100 kilobyte मुख्य, स्विचिंग टाइम 1 से 10 माइक्रोसेकंड, एमटीबीएफ लगभग 10 घंटे, सॉफ्टवेयर फोर्ट्रन, कोबोल, अल्गोल। अनुप्रयोग वैज्ञानिक और व्यापारिक समस्याएँ। पीढ़ी तृतीय, वर्ष 1966 से 1975 switching device integrated circuit, storage device उच्च गति वाले मैग्नेटिक कोर, बड़ी डिस्क 100 मुख्य मेमोरी, स्विचिंग टाइम 0.1 से 1 माइक्रोसेकंड, एमटीबीएफ लगभग 100 घंटे, सॉफ्टवेयर फोर्ट्रन 4 कोबोल 68 P two oblique one. अनुप्रयोग डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम।
पीढ़ी चतुर्थ कोष्ठक में प्रथम चरण, वर्ष 1975 से उन्नीस सौ चौरासी, switching device LSI circuit microprocessor, storage device semiconductor memory, मुख्य मेमोरी 10 एमबी, स्विचिंग टाइम 10 से 100 नैनोसेकंड, एमटीबीएफ लगभग 1000 घंटे, सॉफ्टवेयर फोर्ट्रॉन 77, पास्कल एडीए, कोबोल 74। अनुप्रयोग पीसी, सीएडी के एएम ग्राफिक उन्मुख सिस्टम। पीढ़ी चतुर्थ कोष्टक में द्वितीय चरण, वर्ष 1985 से अब तक, switching device VLSI circuit 3 million transistor प्रति chip, storage device semiconductor memory, मुख्य मेमोरी 1 जीबी तथा 100 जीबी, स्विचिंग टाइम 1 से 10 नैनोसेकंड, एमटीबीएफ लगभग 10,000 घंटा, software C, C plus plus, Java, Prolog. अनुप्रयोग मल्टीमीडिया समांतर गणना एफपी। पृष्ठ पाँच सौ उनचालीस। कंप्यूटर विविध तथ्य। कंप्यूटर का अर्थ मुख्यतः गणना से है। कंप्यूटर के जन्मदाता चार्ल्स बेबेज को माना जाता है। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में मार्क फर्स्ट नामक प्रथम कंप्यूटर का निर्माण हुआ, कोष्ठक में होवार्ड एकिन द्वारा। कंप्यूटर के विकास में सर्वाधिक योगदान जॉन वॉन न्यूमन का है। 1946 ईस्वी में आधुनिक कंप्यूटर की खोज हुई। एनियाक नामक पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर के आविष्कार के साथ गणना मशीन के क्षेत्र में नई क्रांति आई। कंप्यूटर एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो इनपुट स्वीकार करती है, उस पर दिए गए निर्देशों के अनुसार क्रियाएँ करती है तथा परिणाम आउटपुट देती है। डॉक्टर वॉन न्यूमन ने कंप्यूटर के कार्य हेतु बाइनरी सिस्टम का प्रयोग किया। भारत का पहला कंप्यूटेरियम कोष्ठक में कंप्यूटर मंडल बंगलौर बंगलुरु में स्थापित किया गया। इनपुट की इकाइयाँ कीबोर्ड, माउस, प्रोसेसिंग इकाई सीपीयू। आउटपुट की इकाइयाँ monitor, memory, printer. Hard disk. इसमें ठोस चुंबकीय प्रणाली पर आधारित प्लेटों में कंप्यूटर सिस्टम की सभी सूचनाएँ सुरक्षित रहती हैं। इसकी क्षमता 20 जीबी से 160 जीबी तक होती है। आधुनिक काल में कंप्यूटर शब्द का अर्थ स्वचालित डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर होता है। कंप्यूटर जैसी सबसे प्राचीन युक्ति का नाम अबैकस है। अबैकस का आविष्कार 2500 ईस्वी में पूर्व यूनान में किया गया। जापान में सबसे पुराने कंप्यूटर जैसी युक्ति का नाम सारोबान है, जिसका विकास 2500 ईसा पूर्व में हुआ था। भारत में ईमेल सेवा 11 फरवरी उन्नीस सौ चौरानबे को नई दिल्ली में प्रारंभ हुई। देश में नई कंप्यूटर नीति की घोषणा नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में की गई। भारत में सिलिकॉन वैली बंगलुरु में स्थित है। भारत में खोजा गया प्रथम कंप्यूटर वायरस सी ब्रेन था। कंप्यूटर वायरस से बचाने वाले सॉफ्टवेयर को वैक्सीन कहा जाता है। विश्व के सबसे बड़े कंप्यूटर नेटवर्क का नाम इंटरनेट है। इंटरनेट का आविष्कार 21 सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था। इंटरनेट का सम्राट मासायोशी को कहा जाता है।
वेप वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल एक प्रकार का मोबाइल इंटरनेट है। विद्या वाहिनी कार्यक्रम 11 जनवरी 2003 को शुरू किया गया। विद्या वाहिनी कार्यक्रम का उद्देश्य देश भर के विद्यालयों को जोड़ना है। ज्ञान वाहिनी कार्यक्रम 11 जनवरी 2003 को शुरू किया गया। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर सिद्धार्थ है, जिसका निर्माण इलेक्ट्रॉनिक कॉरपोरेशन ऑफ़ इंडिया ने किया। विश्व की सबसे बड़ी इंटरनेट व्यवस्था का निर्माण करने वाला देश हांगकांग है। कंप्यूटर द्वारा समझी जाने वाली सबसे छोटी इकाई बिट, बाइनरी डिजिट है। आईबीएम का पूरा नाम इंटरनेशनल बिज़नेस मशीन है। विश्व के सबसे पहले सुपर कंप्यूटर का नाम क्रे के वन एस है। विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर 1978 में सीमोर क्रे के द्वारा अस्तित्व में आया। सर्वप्रथम पूर्णतया इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार डॉक्टर अलान एम तुरिंग ने किया। पर्सनल कंप्यूटर का आविष्कार 12 अगस्त 1981 ईस्वी को किया गया। प्रथम डिजिटल कंप्यूटर यूनिवेक था। सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज 1946 ईस्वी में हुई। वार्ड टू के की समस्या से प्रभावित विश्व का एकमात्र देश जाम्बिया है। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर का नाम यूनिबैक था। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयुक्त भाषा असेंबली लैंग्वेज था। असेंबली लैंग्वेज के आविष्कारक ग्रेस हाथर थे। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर के आंतरिक मेमोरी के लिए चुंबकीय ड्रम प्रयोग किया जाता था। कंप्यूटर में प्रयुक्त चिप अर्धचालक सिलिकॉन और जर्मेनियम का बना होता है। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयुक्त प्रमुख भाषा बेसिक एवं फोर्ट्रॉन थी। प्रथम माइक्रो कंप्यूटर 1977 में स्टीव जॉब एवं बोजनाइक द्वारा बनाया गया। लैपटॉप कंप्यूटर का विकास 1988 में हुआ। कृत्रिम वैधिकता से परिपूर्ण कंप्यूटर पांचवी पीढ़ी के हैं। Deep blue one B M America द्वारा निर्मित एक कंप्यूटर है। कबरू भारत का तीव्रतम गणना करने वाला सुपर कंप्यूटर है। वायरस का पूरा नाम वाइटल इनपुट रिसोर्सेस है। सर्वप्रथम अमजद और बसित पाकिस्तान द्वारा वायरस प्रोग्राम बनाया गया। सर्वप्रथम कंप्यूटर वायरस का नाम सी ब्रेन और सी अशर है। भारत में प्रथम हिंदी निजी computer PC one B M company द्वारा उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में प्रस्तुत किया गया। सूचना संग्रह इकाई के अंतर्राष्ट्रीय मानक बिट ज़ीरो या वन बाइट कोष्ठक में बी एट बिट कीवी बिट कोष्ठक में के आई बी I T की बिट एक हज़ार चौबीस बिट किलो बिट कोष्ठक में के बिट हज़ार बिट किलोबाइट के बी कोष्ठक में डेसिमल हज़ार बाइट मेगा बिट कोष्ठक में एम बिट हज़ार किलोबिट मेगाबाइट एम बी डेसिमल हज़ार मेगाबिट गीगाबिट जी बिट हज़ार मेगाबिट गीगाबाइट जीबी डेसिमल हज़ार मेगाबाइट। पृष्ठ 540 प्रत्येक इंटरनेट कंप्यूटर होस्ट कहलाता है। भारत सरकार ने अक्टूबर 2004 में वॉडवैक नीति की घोषणा की। Indian Institute of Science Bengaluru ने सिम्प्यूटर का विकास किया।
बैंडविड्थ संचार माध्यम की सूचना वहन करने की क्षमता दर्शाता है। इंटरनेट का उपयोग करने के लिए प्रयोग किए जाने वाला सॉफ्टवेयर ब्राउज़र कहलाता है। वाईफाई वायरलेस आधारित इंटरनेट प्रणाली है। WWW पर HTTP का प्रयोग 1990 ईस्वी से हो रहा है। HTTP client server protocol है। जी कॉमर्स का अर्थ है पाइपलाइन कॉमर्स। इंटरनेट दुनिया में सबसे नई क्रांति वायरलेस मोबाइल इंटरनेट है। कंप्यूटर नेटवर्क में अनाधिकृत रूप से प्रवेश करने वाले लोगों को हैकर कहते हैं। सिम कार्ड का फुल फॉर्म है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल कार्ड। सूचना के आगमन एवं कार्यक्रम की खोज करने के लिए S N O B O L विशिष्ट भाषा का प्रयोग किया जाता है। प्रथम घरेलू computer Commodore V I C oblique twenty है। माइक्रोप्रोसेसर चतुर्थ पीढ़ी का कंप्यूटर है। सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर लेजर प्रिंटर है। Tim Berners limited W W W world wide web के आविष्कारक तथा प्रवर्तक हैं। दो दिसंबर को कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इंटरनेट पर अपना पहला वेबसाइट बनाने वाली पहली राजनीतिक पार्टी भारतीय जनता पार्टी है। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास जे एस किल्बी ने किया। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप पर सिलिकॉन की परत होती है। इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाली प्रथम भारतीय पत्रिका द हिंदू है। टी थ्री ए विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर है। महत्वपूर्ण कंप्यूटर शब्दावली, सॉफ्टवेयर। कंप्यूटर के संचालन के लिए जिन प्रोग्रामों की आवश्यकता होती है उन्हें सॉफ्टवेयर कहते हैं। सॉफ्टवेयर पाँच प्रकार के होते हैं, प्रचालक, ऑपरेटर, भाषा संसाधक, उपयोगिता प्रोग्राम, उपनित्यक्रम और नित्यक्रम। हार्डवेयर क्षेत्र की अपेक्षा सॉफ्टवेयर उद्योग के क्षेत्र में भारतीय उत्पादकों की बाह्य आश्रितता बहुत ही कम है। हार्डवेयर, कंप्यूटर और कंप्यूटर से जुड़े अन्य सभी यंत्रों तथा उपकरणों को हार्डवेयर कहा जाता है। परिचालन पद्धति, ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम विभिन्न प्रभागों में निश्चित समय पर कार्यरत होने, आदेश देने और उनमें परस्पर तालमेल स्थापित करने का कार्य करता है। सॉफ्टवेयर पैकेज। इस श्रेणी में ऐसे प्रोग्राम आते हैं जो विस्तृत रूप से अनेक संस्थाओं के लिए उपयोगी होते हैं। आजकल बाज़ार में वर्ड प्रोसेसिंग, ग्राफिक्स आदि ऐसे ही अनेक प्रोग्राम उपलब्ध हैं। डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। ये पूर्व लिखित प्रोग्राम, प्रदत्त प्रोग्राम, आंकड़ा तथा संबंध सूचनाओं को डिस्क के मुख्य मेमोरी में लाने और वहाँ से वापस लाने का कार्य संपादित करता है। रैंडम एक्सेस मेमोरी, ऐसी कंप्यूटर की स्मृति जिसका उपयोग तत्कालिक स्मृति के लिए करते हैं। ये एक ऐसी स्मृति है जिसमें एकत्रित आंकड़ों को कंप्यूटर ऑफ़ होने पर तुरंत भूल जाता है। माइक्रो प्रोसेसर ये कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के सभी कार्यों को नियंत्रित करने वाला सिलिकॉन चिप है। इसे कंप्यूटर का मस्तिष्क भी कहते हैं। Pixel P I X E L picture cells. Computer graphic में प्रत्येक चित्र प्रकाश की छोटी छोटी वर्गाकार इकाइयों से मिलकर बना होता है। इसे सूक्ष्मतम वर्गाकार इकाई को पिक्सल कहते हैं। Power supply unit.
कंप्यूटर के विभिन्न भागों को वांछित विद्युत की आवश्यकता की पूर्ति हेतु जिस यंत्र का उपयोग किया जाता है, उसे पावर सप्लाई यूनिट कहते हैं। डीटीपी डेस्कटॉप पब्लिशिंग। ये मुद्रण तथा कंपोजिंग की नई तकनीक है। इसमें कंप्यूटर के द्वारा टाइपिंग एवं कंपोजिंग का कार्य पूरा करके पृष्ठ को लेजर प्रिंटर की सहायता से छापा जाता है। स्कैनर के माध्यम से इसमें चित्र, ग्राफ आदि छापे जाते हैं। CD ROM compact disc read only memory. Compact disc read only memory इसमें सूचनाएँ अत्यंत कॉम्पैक्ट रूप में स्टोर की जाती हैं। इसे केवल पढ़ा जा सकता है। इसमें सुरक्षित कोष्ठक में लिखी सूचनाओं को कंप्यूटर द्वारा पढ़ा तो जा सकता है, किंतु फ्लॉपी की तरह इसमें कोई भी सूचना स्टोर करने का कार्य केवल लेजर बीम के द्वारा हो सकता है। सामान्यतः इसका आकार 12 सेंटीमीटर का गोल रूप है। इसमें लगभग बीस हज़ार पृष्ठों की सामग्री स्टोर की जा सकती है। Wide area networking W A N जब कंप्यूटर्स दो या अधिक अलग अलग स्थानों, शहरों में कार्यरत हो। कंप्यूटर नेटवर्किंग जब अनेक कंप्यूटरों को आपस में जोड़कर कार्य किया जाता है तो उसे कंप्यूटर नेटवर्किंग कहते हैं। नेटवर्किंग के माध्यम से कंप्यूटर डेटाबेस में सुरक्षित सूचनाओं का परस्पर आदान प्रदान एवं उपयोग कर सकते हैं। कंट्रोल फ़ाइल तक पहुँच सकते हैं तथा आवश्यकता के समय दूसरे प्रोसेसरों से प्रोग्राम ले सकते हैं। एप्लीकेशन कंप्यूटर द्वारा किए जाने वाले या किए जा सकने वाले कार्य। असेंबली किसी प्रोग्राम का मशीन कोड में परिवर्तन। ऑल्ट कंप्यूटर के कीबोर्ड की एक की है जिसके साथ कोई अन्य की दबाने से उस की का कार्य बदला जा सकता है। एक्टिव फ़ाइल कंप्यूटर के स्मृति कोश में संचित फाइलों में से एक जिस पर कार्य किया जा रहा है। एक्सेस कंप्यूटर का प्रयोग करने तथा इसके स्मृति कोश में संचित फाइलों में कुछ परिवर्तन, परिवर्धन करने की अनुमति को कहते हैं। पृष्ठ 441 metropolitan area network M A N दो या दो से अधिक लोकल एरिया नेटवर्क को जोड़ता है। ये शहर की सीमाओं के भीतर स्थित कंप्यूटरों का नेटवर्क है। राउटर्स, स्विच और हब्स मिलकर एक मैन एम ए एन यानी कि मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क का निर्माण करते हैं। बैक स्पेस संसूचक को पीछे की ओर ले जाने वाले कंप्यूटर कीबोर्ड की एक की। बायलिंगुअल सॉफ्टवेयर हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों भाषाओं में कार्य करने वाला सॉफ्टवेयर कुछ द्विभाषी सॉफ्टवेयर इस प्रकार हैं। पहला अक्षर, दूसरा देवबेस, तीसरा शब्द रत्न चौथा सुलेख, पांचवा शब्दमाला, छठा आलेख, सातवां मल्टीवर्ड, आठवां एमएल वर्क्स, नवां बाय स्क्रिप्ट, दसवां संगम। बैकअप फ़ाइल या डेटा या डिस्क में संचित कार्य प्रोग्राम इत्यादि की प्रतिलिपि तैयार करना ताकि मूल कार्य नष्ट हो जाने पर डेटा इत्यादि पुनः प्राप्त किया जा सके। बग किसी कंप्यूटर प्रोग्राम में कोई गलती जो उस प्रोग्राम को भली प्रकार से चलाने में बाधा डालती है।
सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू इसके भाग इस प्रकार होते हैं। पहला मेमोरी यूनिट, दूसरा गणितीय प्रक्रिया यूनिट, जिसे ALU arithmetic and logical unit कहते हैं, और तीसरा नियंत्रण यूनिट, जो अंकों के सही अंतरण और प्रवाह पर नियंत्रण रखता है और उसकी शुद्धता की जाँच करता है। कंप्यूटर प्रोग्राम। कंप्यूटर को दिए जाने वाले आदेशों के सेट को कंप्यूटर प्रोग्राम कहते हैं। Ctrl control. C T I R L ctrl control. Computer keyboard की एक की जिसे दबाए रखते हुए अन्य की दबाकर विशिष्ट कार्य के लिए कमांड दिया जाता है। कर्सर। स्क्रीन पर आदेशानुसार विचरण करने वाला संकेत जो टाइप होने वाले अक्षर का स्थान दर्शाता है। डेटाबेस। वो डेटा जो कंप्यूटर में संचित हो और जिसे विभिन्न प्रयोक्ता प्रयोग में ला सकें। डी बेस बड़े पैमाने पर डेटा संग्रहण और प्रसंस्करण की सुविधा से युक्त प्रोग्राम। डिस्क। प्लास्टिक या एल्यूमीनियम की बनी सपाट गोल प्लेट जिस पर चुंबकीय पदार्थ की परत चढ़ी होती है, इस प्लेट पर चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण कर सूचना संचित की जाती है। डिस्क ड्राइव। कंप्यूटर में लगा एक ऐसा उपकरण जो चुंबकीय डिस्क को घुमाता है और हेड की स्थिति को नियंत्रित करता है। फ़ीड। कंप्यूटर में सूचना दर्ज करना। फ़ाइल। कंप्यूटर में डाली गई सूचना का अभिलेख जो किसी संख्या या अक्षर टाइप करके खोली जाती है। फ्लॉपी डिस्क। लचीले प्लास्टिक की बनी हुई चुंबकीय क्षमता युक्त प्लेट जो विशिष्ट लिफाफे में रखी जाती है। फॉन्ट। विभिन्न आकार और आकृतियों के अक्षर का सेट। हार्ड कॉपी। एक कंप्यूटर यंत्र जिसमें उसके विभिन्न अंग अथवा भाग भी शामिल होते हैं। इनपुट डिवाइस। सूचना प्रविष्टि माध्यम जैसे कीबोर्ड। मेमोरी। सूचना संचित करने का स्थान। मेन्यू। आदेशों के विकल्पों की सूची जिसे परिचालक स्वयं मार्गदर्शन प्राप्त करता है। यूज़र। कंप्यूटरों का उपयोग करने वालों के लिए यूज़र शब्द काफ़ी लोकप्रिय हो रहा है। वर्ड प्रोसेसर। शब्दों को संशोधित करने वाला अर्थात शब्द मिटाने, जोड़ने, शब्दों में सुधार करने, शब्दों का स्थान बदलने तथा अन्य संपादकीय कार्य करने वाला कंप्यूटर। सॉफ्टवेयर पैकेज। इस श्रेणी में वे प्रोग्राम आते हैं जो विस्तृत रूप से कई संस्थाओं में प्रयुक्त होते हैं। वर्तमान में अनेक प्रोग्राम पैकेज कई प्रकार के उपयोगों के लिए उपलब्ध है, जैसे शब्द संसाधन, वर्ड प्रोसेसिंग, डेटाबेस प्रबंधन, बही खातों के पैकेज, भंडारण नियंत्रण, डिज़ाइन, आलेखन, ग्राफिक्स आदि कार्यों के लिए अनेक पैकेज उपलब्ध हैं। कंपाइलर, इसका कार्य उच्च स्तरीय भाषाओं को मशीन की भाषा में परिवर्तित करना है। टेक्स्ट एडिटर, इसका कार्य है डिस्क अथवा टेप पर पहले से लिखी टेक्स्ट आधारित सूचनाओं को परिवर्तित करना, उनमें सुधार करना तथा नवीन सूचनाओं को जोड़ना, पूर्व लिखित सूचना को पूर्णतया हटा देना आदि।
स्वैपर। नई सूचना के लिए जगह खाली करने के लिए पूर्व लिखित सूचना को वापस लौटाया जाए, ये निर्धारित करने की ज़िम्मेदारी स्वैपर के ऊपर होती है। डेटा। व्यवसाय आदि की प्रक्रिया में प्रयुक्त होने वाली वास्तविक सूचनाएँ ही डेटा कहलाती है। ये सूचनाएँ नाम, अंक, समय, तारीख, मूल्य, वज़न, उत्पादित वस्तुओं का नाम, चित्र व ध्वनि आदि के रूप में हो सकती है। डाटा संसाधन, डेटा प्रोसेसिंग। ज्ञानार्जन के लिए सूचनाओं को एकत्रित करना एवं उन्हें डेटा के रूप में कंप्यूटर में निवेशित करना ही डेटा प्रोसेसिंग है। कंप्यूटर इन्हें संयोजित या आकलित कर अपने निष्कर्ष उस रूप में बहिर्गमित करता है, जिस रूप में हम उनका आसानी से प्रयोग कर सकें। निवेश, इनपुट। इसमें कंप्यूटर प्रोग्राम को इस एकक के द्वारा कंप्यूटर के केंद्रीय संसाधन एकक में पहुँचा दिया जाता है। माइक्रो कंप्यूटर में कुंजी पटल, यानी कि कीबोर्ड की सहायता से सीधे ही कंप्यूटर में डेटा को निवेशित किया जा सकता है एवं विजुअल डिस्प्ले यूनिट के माध्यम से देखा जा सकता है। निकास, आउटपुट। जानकारी का निर्गमन एकक के द्वारा कंप्यूटर से बाहर उस रूप में निकाल लिया जाता है जिससे वो उपयोगकर्ता को आसानी से समझ में आ सके। संसाधन, प्रोसेसिंग। कंप्यूटर का केंद्रीय संसाधक ही उसकी समस्त गतिविधियों का संचालक होता है तथा उसका नियंत्रण करता है। ये एकक कंप्यूटर की गणना करने, शब्द, चित्र, ध्वनि, रंग आदि के संबंध एवं दत्तों को नियोजित करने का कार्य करता है। चिप्स। ये सिलिकॉन की बनी होती है, इस पर लाखों इलेक्ट्रॉनिक घटक उकेरे जा सकते हैं। एकीकृत परिपथ, इंटीग्रेटेड सर्किट। एक ही चिप पर बना एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक परिपथ है जो बहुत से पुर्जों का कार्य एक साथ कर सकता है। पृष्ठ 542 टर्मिनल। वे युक्तियाँ जिनके माध्यम से कंप्यूटर उपयोगकर्ता, कंप्यूटर यूज़र का कंप्यूटर से संपर्क बना रहता है, ये युक्तियाँ हैं कुंजी पटल, स्क्रीन, माउस आदि। विद्युत कुंजिका, इलेक्ट्रिक की। टाइपराइटर कुंजिका के सदृश कंप्यूटर में कुंजिकाएँ होती हैं जिन पर अंग्रेज़ी वर्णमाला के 26 अक्षर, अंक, ब्रैकेट, अल्पविराम, पूर्णविराम इत्यादि कई संकेत चिन्ह होते हैं। इन कुंजिकाओं का उपयोग कंप्यूटर को आदेश देने के लिए किया जाता है। प्रिंटर। टाइपराइटर की भांति एक युक्ति जो अत्यंत तीव्र गति से कंप्यूटर के आउटपुट को छाप सकती है। माउस। ये एक छोटा बॉक्स होता है, इसके नीचे गोलाकार सेंसर लगा होता है। इसका कार्य है कंप्यूटर के स्क्रीन पर कर्सर का स्थान निर्धारित करना। जब इसे माउस पैड पर धीरे धीरे चलाया जाता है तो सेंसर अपने विस्थापन की दिशा को पहचान लेता है तथा माउस इसके ही अनुरूप संकेत कंप्यूटर को भेजता है, जिससे स्क्रीन पर विद्यमान कर्सर भी इसी दिशा में विस्थापित होने लगता है। नेटवर्क। विभिन्न संगणकों को एक दूसरे से जोड़ने से प्राप्त संजाल को नेटवर्क कहा जाता है। साइट। इंटरनेट से जुड़ी वो संगणक जहाँ विशेष प्रकार की सूचनाएँ उपलब्ध हों। ऑनलाइन।
ऑनलाइन इंटरनेट संपर्क तब कहा जाता है जब व्यक्ति इंटरनेट में रहते हुए उसमें मिल रही जानकारियों का अध्ययन करता है। सर्फिंग। इंटरनेट के संजाल में से सूचनाओं को खोजना अथवा विभिन्न साइटों पर भ्रमण करना सर्फिंग कहलाता है। हाइपरलिंक। वेब पेज का ये विशेष शब्द या चित्र जिस पर माउस का बटन दबाने से व्यक्ति इंटरनेट के एक साइट से दूसरे साइट पर पहुँच सके। ब्राउज़र, वो सॉफ्टवेयर जिसकी मदद से सूचनाएँ प्राप्त करने के लिए इंटरनेट में प्रवेश किया जा सके। होम पेज, इंटरनेट का आरंभिक पृष्ठ जहाँ से इंटरनेट इस्तेमाल करने वाला संजाल के विभिन्न स्थलों, कोष्ठक में साइट तक पहुँचता है। बकी वॉल, ये विश्व के सूक्ष्मतम टेस्टर ट्यूब है। इनके निर्माण में कार्बन अपर रूप का प्रयोग किया जाता है। नेविगेटर कंप्यूटर, डैन सीवियासेरिक नामक वैज्ञानिक ने एक ऐसे कंप्यूटर का विकास किया है जिसे पहना जा सकता है तथा जो रास्ता भूलने पर उचित मार्ग बतलाएगा। नेविगेटर नाम के इस कंप्यूटर से रास्ता जानने के लिए एक बटन दबाना होता है तथा उपलब्ध माइक के आगे गंतव्य स्थान का नाम लेना होता है। उसके पश्चात आँखों के आगे लगे मॉनिटर पर वांछित स्थान पर नक्शा आ जाता है। पैकेट स्विचिंग, ये एक संप्रेषण प्रणाली है जिसमें संदेश आंकड़ों में अंतर्विष्ट होते हुए निर्धारित लंबाई के पैकेटों में टूट जाते हैं तथा पृथक रूप से संप्रेषित होते हैं और विभिन्न मार्गों से होते हुए एक बार फिर से लक्ष्य से एकीकृत हो जाते हैं। रिमोट सेंसिंग, बिना प्रत्यक्ष संपर्क के दूर से ही इस प्रणाली द्वारा फ़सलों की अवस्थिति, महासागरीय धरातलों इत्यादि के विषय में सूचना प्राप्त होती है। इसके लिए सूक्ष्म तरंगों का प्रयोग किया जाता है। सिग्नेचर 2000 सिग्नेचर 2000 एक नए प्रकार का कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है जिसे बिरला होराइजन इंटरनेशनल BHI द्वारा बाज़ार में लाया गया। ये सॉफ्टवेयर Y2K समस्या को हल करने के लिए बनाया गया था। यूमैटिक ये वीडियो कार्यक्रम की रिकॉर्डिंग तथा उनके व्यावसायिक प्रसारण की प्रणाली है। रॉबिस्ट रॉबिस्ट एक कंप्यूटर है जिसको पुणे स्थित सी डैक ने विकसित किया है। ये ग्रामीण क्षेत्रों की परिस्थितियों के अनुकूल है। इस कंप्यूटर में धूल, गंदगी और वोल्टेज के उतार चढ़ाव को झेलने की क्षमता है और ये 90 से 300 वोल्टेज के बीच भी काम कर सकता है। सी डैक द्वारा निर्मित रॉबस्ट कंप्यूटर में अंदर ही बैटरी लगी हुई है। इस बैटरी के कारण बिजली चली जाने के बाद भी चार से पाँच घंटे तक इसे लगातार चलाया जा सकता है। रॉबस्ट में बैटरी बैकअप सुविधा के साथ साथ तापमान और धूल प्रतिरोधी प्रणाली भी है। अल्ट्रासाउंड, वो ध्वनि जो कान द्वारा नहीं सुनी जा सकती तथा जिसकी आवृत्ति बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होती है, अल्ट्रासाउंड कहलाती है। अल्ट्रासाउंड में क्रिस्टल ले जिरकोनेट पर विद्युत विभव लगाकर उसे उत्तेजित किया जाता है, जिससे वो कंपन करने लगता है। ये कंपनी ध्वनि तरंगे उत्पन्न करते हैं। जब ये तरंगे शरीर के किसी ऊतक से गुजरती हैं तो रुकावट महसूस करती है और परावर्तित होकर क्रिस्टल द्वारा पुनः ग्रहण कर ली जाती है, जहाँ से विद्युत सिग्नल में बदल दी जाती है और ऑसिलेटिंग पर्दे पर प्राप्त कर ली जाती है।
रिमोट कंट्रोल, इसका अर्थ किसी यंत्र या उपकरण पर उसको छुए बिना किसी दूरी से ही नियंत्रण करना है। टीवी के रिमोट कंट्रोल में यह नियंत्रण अवरक्त किरणों के द्वारा किया जाता है। मल्टीमीडिया, सूचना प्रौद्योगिकी का ये एक महत्वपूर्ण अंग है। मल्टीमीडिया के अंतर्गत हम वीडियो, तस्वीर, संगीत, टेक्स्ट, कंप्यूटर आदि के माध्यम से सूचना प्राप्त करते हैं। अर्थात ये दृश्य, श्रव्य और कंप्यूटर का समायोजन है जिससे हम सूचना पाते हैं। आलेखन पीठिका, ग्राफिक टैबलेट। आलेखन पीठिका द्वारा ग्राफिक या अनुरूप दत्तों को अंकरूपी दत्तों में परिवर्तित किया जाता है और उसे स्मृति में सुरक्षित रखा जाता है। ये पीठिका 30 वर्ग सेंटीमीटर आकार की होती है। इसे कंप्यूटर के पृष्ठ भाग पर बने R S two thirty two C serial interface में प्लग सॉकेट के साथ जोड़ दिया जाता है, जिससे पीठिका का सीधा संपर्क कंप्यूटर की केंद्रीय प्रोसेसिंग यूनिट से हो जाता है। आलेखन पीठिका को ग्राफिक पैड या डिजिटाइजर टैबलेट भी कहा जाता है। चुंबकीय फीते, मैग्नेटिक टेप। चुंबकीय फीतों में प्लास्टिक पर धात्विक औषधों का लेप लगाया जाता है, जिसके कारण इनमें चुंबकीय क्षमता आ जाती है। ये चुंबकीय फीते अत्यंत पतले होते हैं। इनकी चौड़ाई 12.5 मिलीमीटर से 25 मिलीमीटर तक होती है। चुंबकीय चकत्तियां, मैग्नेटिक डिस्क्स। चुंबकीय चकत्तियों की संरचना लगभग ग्रामोफोन रिकॉर्ड जैसी होती है। इसकी सतह पर लौह चुंबकीय धातु का लेप किया होता है, जिसके कारण इनमें विद्युत चुंबकीय विधि से दत्तों का समावेश किया जाता है, परंतु इन्हें 1800 से 3600 वृत्त प्रति मिनट की तीव्र गति पर लाया जाता है, तभी ये संभव होता है। चुंबकीय चकत्तियों का प्रयोग मुख्यतः निवेश निर्गम युक्तियों तथा सहायक स्मृति के रूप में किया जाता है। पृष्ठ 543। अंकीकरण, डिजिटलाइजेशन। अंकीकरण कंप्यूटर की उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसमें दत्तों के निवेश के क्रम में किसी एक प्रकार के दत्त को द्विआधारी पद्धति पर आधारित विद्युत संकेतों में परिवर्तित कर दिया जाता है। मॉडेम, ये मॉड्यूलेटर अथवा डीई मॉड्यूलेटर से प्राप्त एक संक्षिप्त नाम है। ये एक ऐसी युक्ति है जो अंकीय आंकड़ों, डिजिटल डेटा का संप्रेषण कर सकती है और उन्हें एक टेलीफोन लाइन या स्टैंडर्ड वॉइस के द्वारा प्राप्त भी कर सकती है। ये युक्ति एफएस के द्वारा डिजिटल डेटा को ऑडियो सिग्नल में बदल देती है, जिसे टेलीफोन द्वारा ग्रहण किया जा सकता है। स्मार्ट कार्ड्स, ये बहुउद्देशीय इलेक्ट्रॉनिक कैश कार्ड्स होते हैं। किसी अधिकृत बैंक में जमा कराए गए रुपयों के माइक्रोचिप पर इलेक्ट्रॉनिक कैश के रूप में स्टोर कर लिया जाता है। बाद में इस कार्ड का धन के रूप में उपयोग किया जाता है। मुंबई का राज्य परिवहन अपनी लग्जरी बसों में टिकट देने के लिए स्मार्ट कार्ड्स का उपयोग करता है। अबैकस साधारण गणनाओं के लिए सबसे पुराना कुशल यंत्र है।
अक्यूमुलेटर कंप्यूटर की मुख्य प्रोसेसिंग इकाई में स्थित एक स्थानीय स्मृति क्षेत्र जिसमें विभिन्न प्रक्रियाएँ संपन्न होकर परिणाम संचित होते हैं, एक्यूमुलेटर कहलाते हैं। आस्की कोड यह American standard code for information interchange का संक्षिप्त नाम है। अत्यधिक उपयोग में आने वाला सात बिटों का ये एक आंतरिक कोड है। इस कोड को अंतर्राष्ट्रीय प्रमाणीकरण संगठन द्वारा एक अंतर्राष्ट्रीय कोड के रूप में स्वीकृत किया गया है। कंप्यूटरों को कार्यावस्था में लाने के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा किए जाने वाला प्रारंभिक कार्य को बूट कहते हैं। कैरेक्टर अंग्रेज़ी भाषा के छोटे या बड़े अक्षर, संख्याएँ, विभिन्न प्रकार के संकेत और ग्राफिक्स संकेत इत्यादि एक कैरेक्टर एक बाइट का होता है। कैश मेमोरी का ही एक भाग जिसे अस्थायी स्टोरेज के लिए प्रयोग किया जाता है, इसमें वो डेटा जाता है जिनकी बार बार ज़रूरत होती है। कैश प्रोसेसर एवं रैम के मध्य एक पुल की भांति कार्य करते हैं ताकि दोनों के प्रोसेसिंग गति के अंतर को पाटा जा सके। क्लिक माउस के बाएँ बटन को दबाकर छोड़ने की क्रिया क्लिक कहलाती है। किसी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के लिए क्लिक का प्रयोग किया जाता है। डायरेक्टरी यह डिस्क पर संचित सूचना का एक विशेष अंग होता है। इसमें फ़ाइल के आकार, डिस्क में उनकी स्थिति तथा उनके बनने या संचित करने की तारीख और समय के संदर्भ में जानकारी होती है। साउंड कार्ड ये एक ऐसा एक्सपेंशन कार्ड है जो कि आपके पीसी में साउंड पर कार्य करने की क्षमता जोड़ता है। स्कैनर ये एक ऐसा डिवाइस है जो ग्राफिक इमेज को डिजिटल इमेज में परिवर्तित कर देता है। वायरस ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसे कंप्यूटर के डेटा को नुकसान पहुँचाने के लिए बनाया गया है। प्रोटोकॉल संगणकों और संजाल में अंकीय संचार के आदान प्रदान की मानक और औपचारिक प्रक्रिया। ऑफलाइन ऑफलाइन संपर्क में व्यक्ति इंटरनेट सूचनाओं को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड कर इंटरनेट संपर्क कार्ड देता है और तब उन सूचनाओं का अध्ययन करता है। टीसीपी या आईपी टीसीपी अथवा आईपी अर्थात ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल अथवा इंटरनेट प्रोटोकॉल एक प्रसारण नियंत्रक मानक है, जिसकी मदद से विभिन्न प्रकार के संगणक और ऑपरेटिंग सिस्टम आपस में संवाद कर सकते हैं। डोमेन नेम किसी संगणक के पहचानने की पद्धति जैसे सी एन एन कॉम इसका अर्थ हुआ कि व्यावसायिक संस्थाओं के नेटवर्क कॉम में सी एन एन का नाम एक संगणक है। इंट्रानेट इंट्रानेट में प्रयुक्त प्रौद्योगिकी की मदद से किसी संस्था द्वारा तैयार किया गया निजी इंटरनेट जिसमें हर किसी को प्रवेश की अनुमति नहीं हो। हाइपरलिंक वेब पेज का वो विशेष शब्द या चित्र जिस पर माउस का बटन दबाने से व्यक्ति इंटरनेट की एक साइट से दूसरी साइट पर जा पहुँचे।
साइट, इंटरनेट से जुड़ा वो संगणक जहाँ विशेष प्रकार की सूचनाएँ उपलब्ध हों। H T T P H T T P अर्थात हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल एक संचार संहिता है जो हाइपर टेक्स्ट में निबद्ध सूचनाओं को इंटरनेट पर वितरित करने के उद्देश्य से बनाई गई है। प्रोग्राम लिखने वालों को दस्तावेज़ में हाइपरलिंक इस्तेमाल करने की सुविधा इसी से प्राप्त होती है। यूआरएल ये उस संगणक का पता है जो विश्व संजाल में विभिन्न स्थानों और विभिन्न प्रकार की संस्थाओं को पहचानने में व्यक्ति की मदद करता है। सर्च इंजन वो सॉफ्टवेयर जिससे इंटरनेट में मौजूद सूचनाओं की तलाश की जा सकती है, जैसे www.google.com, www.lycos.com, www.yahoo.com। Server वो संगणक जो इंटरनेट को इस्तेमाल करने वालों को सूचनाएँ प्रदान करने की क्षमता रखता है। बैंडविड्थ ये ध्वनि, दृश्य और डिजिटल कोष्ठक में अंकीय संचार के लिए उपयोग में लाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के तारों की सूचना लाने ले जाने की क्षमता रखता है। बेस बैंड तार एक समय में एक ही संकेत प्रसारित कर सकता है, जबकि ब्रॉडबैंड तार विभिन्न आवृत्तियों पर कई तरह के संकेत प्रसारित करने की क्षमता रखता है। H T M L H T M L अर्थात हाइपर टेक्स्ट मार्क लैंग्वेज विश्व संजाल पर पेज बनाने के लिए प्रयुक्त होने वाली एक भाषा है। इसी के ज़रिए वेब ब्राउज़र को यह संकेत मिलता है कि दस्तावेज़ को कैसे दर्शाया जाए। अपलोड। पास या दूर के किसी संगणक को अपने संगणक से सूचनाएँ भेजना, किसी कंपनी को बायोडेटा भेजना। ISDN integrated service digital network एक अंकीय संजाल की एकीकृत सेवा है, जिसमें एक ही रास्ते से ध्वनि, दृश्य और अंकीय या लिपिबद्ध सूचनाओं को संप्रेषित करने की क्षमता होती है। पृष्ठ पाँच कॉमसॉम ये कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों द्वारा निर्मित सुपर कंप्यूटर है। यह ब्रह्मांड की उत्पत्ति के संबंध में होने वाले शोधों में काफ़ी सहायक है। कीवर्ड प्रोग्रामिंग भाषा के आदेश का संकेत शब्द जिससे किया कार्य निर्दिष्ट होता है। व्हाइट नॉइज़ कंप्यूटर के प्रिंटर या अन्य उपकरणों द्वारा उत्पन्न आवाज़ को व्हाइट नॉइज़ कहा जाता है। छिद्रित कार्ड पंक्च्ड कार्ड। गणना के बाद परिणाम को कंप्यूटर से बाहर लाकर छिद्र कार्ड पर संचित किया जाता है। लाइट पेन कलम के आकार की युक्ति जिसका उपयोग कंप्यूटर कैथोड किरण नली के ऊपर लिखने या चित्र बनने में किया जाता है। जॉयस्टिक हैंडल्स की आकृति की युक्ति जो 360 डिग्री की चाप पर घूमती है तथा जिसका उपयोग स्क्रीन पर चित्र को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। प्रकाशकीय संकेत पहचान युक्ति optical character recognition device OCR ये युक्ति हर संकेत को, चाहे वो अक्षर हो या अंक अथवा कोई अन्य निशान, अत्यंत लघु बिंदुओं से बना मानती है। इसका प्रयोग बैंकों में चेक के विवरण को पढ़ने के लिए किया जाता है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए न केवल कार्य क्षमता बढ़ाई जा सकती है, बल्कि विचार विमर्श को भी नए आयाम प्रदान किए जा सकते हैं। इसमें दुनिया भर के विभिन्न हिस्सों में बैठे हुए लोग एक ही समय में आपस में बातचीत कर सकते हैं। ब्रॉडबैंड, ये एक माध्यम है जिससे इंटरनेट तक पहुँच आसान हो जाती है। स्क्रीन फ्रीज, इस तकनीक की सहायता से ताज़ी खबरें और नवीनतम ईमेल संदेश आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन डीएसएल, इसके अंतर्गत कंप्यूटर को टेलीफोन के सामान्य तांबे के तार तथा टेलीफोन एक्सचेंज से जोड़ दिया जाता है। इसके साथ डीसीएल मॉडेम जोड़ने से कंप्यूटर पर चौबीसों घंटे इंटरनेट सुविधा हासिल की जा सकती है। लीज्ड लाइन, किन्हीं दो स्थानों के बीच स्थायी टेलीफोन कनेक्शन को लीज्ड लाइन कहते हैं। सिनेट सिनेट या सिंक्रोनस ऑप्टिकल नेटवर्क को फाइबर ऑप्टिक संचार प्रणालियों को जोड़ने का मानक बनाया गया है। ऑप्टिकल कैरियर, ये फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क की गति दर्शाता है, जैसे OC1 और OC3 का अर्थ क्रमशः 51.9 Mbps और 155.5 Mbps। Kbps, Mbps और Gbps ये इकाइयाँ डिजिटल माध्यम में संचार की गति दर्शाती है। इनका अर्थ क्रमशः किलोबाइट्स प्रति सेकंड, मेगाबिट्स प्रति सेकंड और गीगाबिट्स प्रति सेकंड है। एक्स्ट्रानेट ये एक प्रकार का इंट्रानेट है जिसमें किसी कंपनी या फर्म विशेष के आंतरिक लोगों के साथ फर्म सहयोगी डीलरों, पार्टीज या सप्लायरों को फर्म के इंट्रानेट तक पहुँच की सुविधा रहती है। टेलनेट ये एक ऐसी सुविधा है जिसके माध्यम से इंटरनेट प्रयोगकर्ता इंटरनेट में अन्यत्र होस्ट कंप्यूटर से जुड़ सकता है तथा वांछित कंप्यूटर को इनलॉक कर उस कंप्यूटर का इस प्रकार उपयोग कर सकता है मानो उस कंप्यूटर का कीबोर्ड सामने हो। ERNET E R N E T educational and research network शिक्षा और अनुसंधान नेटवर्क या एयरनेट देश की मुख्य शिक्षण संस्थाओं तथा अनुसंधान केंद्रों को जोड़ता है। इसका उद्देश्य विभिन्न संस्थाओं के मध्य सूचनाओं के आदान प्रदान हेतु सहयोगात्मक प्रणाली विकसित करना है। N I C N E T national informatics centre network. उपग्रह आधारित निकनेट 1988 से देश।